सो हेलो एवरीवन, तो चलिए देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट जीके और Current Affairs के क्वेश्चंस आपके एयरफोर्स और Navy एग्जाम के लिए, जो कि सुपर इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेली आपको मॉर्निंग में मिलते हैं। बहुत लोगों को दिक्कत होती है पीडीएफ डाउनलोड करने में। कुछ लोग तो ये ये तक बोलते हैं कि सर आप इसकी पीडीएफ क्यों नहीं देते हैं। तो इसकी पीडीएफ आपको डेली मिलती है। कहाँ पे मिलती है? Telegram Channel पे मिलती है। और ना सिर्फ पीडीएफ मिलती है बल्कि आपको डेली बेसिस पे क्वेश्चंस मिलते हैं जीके के और इंग्लिश के, जो कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली आपको देखने को मिलेंगे। तो Telegram Channel आप, आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया है नीचे, और कमेंट सेक्शन आप चेक करोगे तो पहला ही कमेंट आपको मिलेगा जहाँ पे आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। वहाँ से जाके आप उसको ज्वाइन कीजिए और क्विजेज अटैम्प्ट कीजिए डेली बेसिस पे, और पीडीएफ भी डाउनलोड वहाँ से आप कर सकते हैं पूरे जो मैं क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ उनकी। शुरू करते हैं अभी, और उम्मीद करता हूँ सभी ने सब्सक्राइब करके रखा है चैनल, ताकि सबको नोटिफिकेशन टाइम टाइम पे मिलता रहे हर वीडियो का। पहला क्वेश्चन यहाँ पे, कैल्डेरा निम्न में से किससे संबंधित है, यानी caldera is related to which of the following, glacier, earthquake, volcano या फिर नन ऑफ these. तो इन, इसमें से किससे संबंध है कैल्डेरा का? तो अगर आपने ज्योग्राफी अच्छे से पढ़ी है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे लेंगे, क्योंकि ये जो टर्म है ये ज्योग्राफी से ही लिया गया है, और इस ये है ऑप्शन नंबर सी ज्वालामुखी यानी वोल्केनो से रिलेटेड है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अब अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर की सप्तरथ मंदिर कहाँ स्थित है, यानी where is Saptarath temple located. Option है, पहला ऑप्शन है महाबलीपुरम, दूसरा है कांचीपुरम, तीसरा है मदुरई, चौथा है पुरी। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए महाबलीपुरम में है सप्तरथ मंदिर। अगला क्वेश्चन है, किस दिन को उत्तरी गोलार्ध में, ये है अर्थ और ये उत्तरी गोलार्ध और ये आपका दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, यानी on which day is the longest day in the northern hemisphere. Northern hemisphere में सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? 21 जून, 22 दिसंबर, 23 सितंबर या फिर 21 मार्च। अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर बहुत आसान है। क्यों आसान है ये क्वेश्चन? क्योंकि आप बताइए सबसे लंबा दिन कौन होता है पूरे ईयर में, हम कौन से दिन को मानते हैं सबसे लंबा दिन? जाहिर सी बात है 21 जून को, ठीक है, 21 जून को सबसे लंबा दिन मानते हैं, और इसी वजह से योग दिवस भी इसी दिन ही चालू किया गया है इंडिया के द्वारा 21 जून को। अभी अगर जो लोग ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं ना, जो लोग ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, अगर आप उनसे पूछोगे कि लंबा दिन सबसे कौन होता है तो 21 जून नहीं बोलेंगे, वो बोलेंगे 22 दिसंबर। क्यों? क्योंकि वो उत्तरी गोलार्ध में नहीं रहते हैं, वो दक्षिणी यानी सदर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं। हम लोग नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं, इंडिया यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, इस वजह से हम लोगों के लिए 21 जून है। लेकिन अगर आप पूछो अर्जेंटीना के लोगों से, चिली के लोगों से और साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया के लोगों से, तो उनके लिए 22 दिसंबर सबसे लंबा दिन होता है। अगला क्वेश्चन है, कोनिका कप किस खेल से संबंधित है, which game is related to Konica cup. Options हैं आपके बैडमिंटन, क्रिकेट, पोलो या फिर शूटिंग। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट में लिखें जरा।
फिर आपको बताता हूँ आपका सही हुआ फिर नहीं। अगर आपने लिखा ऑप्शन नंबर ए बैडमिंटन तो बिल्कुल सही लिखा है, क्योंकि यही इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए बैडमिंटन सही रिलेटेड है कोनिका कप। और देखिए मैं कोशिश करता हूँ कि इस पीडीएफ में आपको मिक्स्ड क्वेश्चंस मिले, हर तरह के क्वेश्चंस मिले, फुल फॉर्म से क्वेश्चन मिले आपको, क्वेश्चन ना सिर्फ फुल फॉर्म से बल्कि एक इंपॉर्टेंट डे से मिले क्वेश्चन। और जैसे हम अभी हम लोगों ने पिछला वाला क्वेश्चन किया जहाँ पे एक कोई स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, तो नंबर ऑफ प्लेयर्स पूछेगा या फिर कोई कप दे देगा और पूछ लेगा इस इसका संबंध किस खेल से, या फिर कोई टर्म दे देगा और पूछ लेगा इसका संबंध किस खेल से। तो मैं हर तरह के क्वेश्चन रखने की कोशिश करता हूँ जैसे आपके एयरफोर्स और Navy एग्जाम में आते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब की गई थी? When was the national literacy mission launched? 1985, 1986, 1988 या फिर 1987। सही आंसर इस क्वेश्चन का है ऑप्शन नंबर सी 1988। अगला क्वेश्चन है, लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है, यानी when is public service day celebrated? Options मैं आपको दिखाता हूँ, twenty first April, twenty first June, twenty first September या फिर फिफ्टींथ अगस्त। तो किस दिन पब्लिक सर्विस डे मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन नंबर ए 21 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन है कि किस सुप्रसिद्ध समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्मयोग और राजयोग पुस्तक लिखी है? यानी which famous social reformer wrote the book Gyan Yoga, Karma Yoga and Rajyoga? Swami Vivekananda, Ramakrishna Paramahansa, Raja Ram Mohan Roy या फिर एम जी रानाडे। तो इसका सही आंसर अगर आपको पता है तो कमेंट में लिखें। ये अगर आप थोड़ा सा इसमें गेस वर्क करें, थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज़ करें तो आप इसका आंसर बहुत आसानी से दे सकते हैं। तो कौन ऐसे सोशल रिफॉर्मर थे जिनका योग पे काफ़ी ज़्यादा फोकस रहता था? और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है स्वामी विवेकानंद। ठीक है, स्वामी विवेकानंद ने ही ये तीनों पुस्तकें लिखी हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि भारत रत्न का सम्मान पाने वाले खेलों से संबंधित प्रथम व्यक्ति कौन है? And the first person related to the games to receive the Bharat Ratna, यानी कि उनका संबंध खेल से, यानी कि खेल, मतलब कि ये सिंपल बोल रहा है, पूछ रहा है आपसे कि खिलाड़ियों में किसे सब सबसे पहले सबसे पहले भारत रत्न किसने जीता? ऑप्शन है आपके यहाँ पे मिल्खा सिंह, सुनील गावस्कर, दारा सिंह और सचिन तेंदुलकर। सही आंसर आपको बता दूं इस क्वेश्चन का है option number D Sachin Tendulkar. अगला क्वेश्चन ये है नाइन्थ नंबर कि संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है? यानी in the world of music who is known as the sorcerer of the sitar? Option है आपके त्यागराज, तानसेन, रहीम सेन या फिर पुरंदर दास। इसका सही answer option number C Rahim Sen.
तो जिन लोगों ने रहीम सेन ऑप्शन कमेंट में लिखा है बिल्कुल सही आंसर आपने दिया है। और देखिए हर क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में देते चलना है ताकि आपको खुद मालूम पड़ता रहे कि कौन सा क्वेश्चन आपने सही किया, कितने क्वेश्चन आपके डेली बेसिस पे सही होते हैं और कितने गलत होते हैं। तो अगला क्वेश्चन है tenth number, Lal Bahadur Shastri stadium कहाँ पर स्थित है? Where is Lal Bahadur Shastri stadium located? Option है न्यू दिल्ली, चेन्नई, हैदराबाद या फिर मुंबई। तो अगर आपको ये पता है लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ पर स्थित है तो कमेंट में जल्दी से इसको लिखें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपने सही लिखा है या फिर गलत। तो अगर आपने न्यू दिल्ली लिखा है तो सॉरी ये आंसर गलत है। अगर आपने चेन्नई लिखा है तो भी गलत लिखा है आपने। अगर आपने हैदराबाद लिखा है तो बिल्कुल सही लिखा है, क्योंकि ये जो स्टेडियम है वो हैदराबाद में लोकेटेड है, तो हैदराबाद इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ से हमारे जीके क्वेश्चंस खत्म होते हैं और चालू होंगे Current Affairs के क्वेश्चंस। आपको पता है हम डेली बेसिस पे दस जीके क्वेश्चंस करते हैं और पाँच Current Affairs के क्वेश्चन, ताकि होलिस्टिक कवरेज होता रहे पूरी जीके का। जीके का मतलब सिर्फ स्टैटिक जीके नहीं होता, बल्कि उसमें Current Affairs भी इंक्लूडेड होता है। तो इस वजह से होलिस्टिक कवरेज देने के लिए आपको डेली बेसिस पे ये दिया जाता है। और आप खुद ही देखिए कि कितने दिन हो गए होंगे और कितने क्वेश्चंस हो गए होंगे आपके। अगर आप सीरियसली इसको रेगुलरली पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपके बहुत सारे, अगर आप नहीं भी फॉलो कर रहे हैं तो आज से ही प्रण बना लीजिए कि आपको डेली इस चीज़ को फॉलो करना, आपके इतने क्वेश्चंस हो जाएंगे डेली बेसिस पे थोड़ा थोड़ा करके कि आपको वहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली आपके एग्जाम में। ठीक है, तो करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में एम एफ आई एन का नया सी ई ओ किसे नियुक्त किया गया, यानी who has been appointed as the C E O of M F I N. Option है आपके पी सी अग्रवाल, अमर्त्य जोशी, आलोक मिश्रा, फिर नन ऑफ these. सही आंसर है इसका option number B, Amartya Joshi. इन्हीं को नया सी ई ओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया है एम एफ आई एन का। अब अगला क्वेश्चन ये है सेकंड नंबर करंट अफेयर का कि हाल ही में नई दिल्ली में वृक्षारोपण अभियान किसने शुरू किया, यानी recently who started the tree tree plantation campaign in New Delhi. Option है अमित शाह, अरविंद केजरीवाल, नरेंद्र मोदी या फिर नन ऑफ these. सही आंसर इसका है option number A, Amit Shah, जो कि हैं इंडिया के करंट होम मिनिस्टर। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेटर श्रीपाली वेराकोडी ने सेवानिवृत्त की घोषणा की है? यानी रिसेंटली which Indian हटा दीजिए यहाँ से, which women cricketer Shripathi Weerakkody has announced retirement. Pakistan, Sri Lanka, Zimbabwe या फिर नन ऑफ these. सही आंसर ऑप्शन नंबर, थोड़ा सा आप चलिए मैं आंसर आपको बाद में बताता हूँ, पहले आप गेस कीजिए, नाम इसका पढ़ के आप थोड़ा सा गेस कीजिए कि श्रीपाली टाइप नाम कहाँ पे हो सकता है, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, जिम्बाब्वे में, नन ऑफ these. मैं मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी थोड़ा सा खुद को पुश करें, थोड़ा आप लोग भी कमेंट में आंसर्स दें चीज़ों का। तो इसका अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट में लिखें, नाम पढ़ के भी अगर आप आंसर गेस कर सकते हैं, कंट्री गेस कर सकते हैं तो लिखें। सही आंसर इसका सही है ऑप्शन नंबर बी। अगर आपने श्रीलंका लिखा है तो बिल्कुल सही लिखा है आपने आंसर।
अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, किस राज्य सरकार ने कौशल विकास के लिए आईआईटी रोपड़ के साथ समझौता किया है? Which state government has tied up with IIT Ropar for skills development? Kerala, Gujarat, Maharashtra, फिर पंजाब। तो अगर आपको पता है रोपड़ कहाँ पे है तो आप आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर दे ले जाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है, हम अगर मान लीजिए कि आईआईटी कानपुर है तो कानपुर या फिर आसपास की सिटीज़ ही आईआईटी कानपुर के साथ क्लब करेंगी। Similar goes with IIT Delhi. फिर कोई भी इंस्टीट्यूशन हो, अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट उसके साथ क्लबिंग कर रही है, कोलैब कर रही है, तो जाहिर सी बात है वो नेबरिंग स्टेट होगा या फिर वही स्टेट होगा, वही सिटी होगी जहाँ पे वो लोकेटेड है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है पंजाब। ठीक है, अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जो कि है हाल ही में किस देश ने मंगल के लिए अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन वन लॉन्च किया? Recently which country has launch its first independent mission to Mars, Tianwen one? Option है चाइना, जापान या फिर नन ऑफ these. तो तियानवेन वन, अब नाम सुन के आपको क्या लग रहा है, कौन सा कंट्री हो सकता है? चाइना हो सकता है, जापान हो सकता है, अमेरिका या फिर नन ऑफ these. तो गेस कीजिए इसको, सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए चाइना, और ये मार्स में जाएगा। अब हम देखते हैं question for the next day. आपको मालूम है कि हम लोग आखिरी क्वेश्चन आप लोग के लिए रखते हैं और इसका आंसर अगले दिन, अगले दिन दिया जाता है। तो जो मैंने कल क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर आज मैं ये अभी दूंगा, ये क्वेश्चन पढ़ने के बाद। ठीक है, तो पहले आज के क्वेश्चन देख लीजिए सभी लोग कि हाल ही में आईएसए पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां यानी एट्टी सेवेंथ कंट्री कौन सा बना है इस पर साइन करने वाला। अभी ये है क्या आईएसए, मैं आपको हिंट देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको आसानी हो आंसर करने में। आईएसए का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल सोलर अलायंस और ये इंडिया ने बनाया है। जैसे यूनिसेफ है, यूनेस्को है, वैसे ये भी एक ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस, और इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में। ठीक है, तो अब इसका सही आंसर दीजिए आप, बोलीविया, निकारागुआ, सूरीनाम या फिर नन ऑफ these. तो चलिए मैं उस क्वेश्चन का आंसर आपको बताता हूँ जो मैंने आपसे कल पूछा। देखते हैं कितने लोगों ने कल का, कल के क्वेश्चन का सही आंसर दिया था। तो कल मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था वो ये था कि हाल ही में गुले, गुलेक बेकियन मानवता पुरस्कार की विजेता कौन बनी है, यानी who has recently become the winner of the Gulbenkian humanitarian award. और आपके ऑप्शंस थे प्रीटा थियस, मलाला यूसुफजई, ग्रेटा थनबर्ग या फिर नन ऑफ these. तो अगर आपने कल अटेम्प्ट नहीं भी किया था तो अभी भी आपके पास मौका है, आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अभी। फिर मैं आपको बताता हूँ सही आपने अटेम्प्ट किया फिर गलत। तो अगर आपने प्रीटा थियस लिखा था कमेंट में या फिर अभी लिखा है कमेंट में तो बिल्कुल गलत, ये, ये इसका आंसर नहीं है। अगर आपने लिखा है मलाला यूसुफजई तो भी बिल्कुल गलत, क्योंकि ये भी सही आंसर नहीं है। अगर आपने लिखा है ग्रेटा थनबर्ग तो आपने बिल्कुल सही लिखा है, कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि इसका सही आंसर यही है, इन्होंने ही ये अवार्ड गुलेकबेकियन अवार्ड जीता है। तो आज के क्वेश्चन का आंसर दें, वीडियो को लाइक करें, टारगेट रखते हैं इसमें 500 लाइक्स का इस वीडियो में। प्लीज़ इसको ज़रूर टारगेट में अचीव करने में हेल्प करें, एक लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करके रखें चैनल को ताकि आपको नोटिफिकेशन हर वीडियो के मिलते रहें, और वीडियो को हो सके तो शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। धन्यवाद।